22 जनवरी को डॉक्टर इरफान अंसारी हज कमेटी के चेयरमैन का पदभार ग्रहण करेंगे। हज एम्बरकेशन पॉइंट रांची से कोलकाता चला गया है और हज आवेदन में कई सरकारी प्रक्रियाएं जोड़ी गई हैं। इधर कोरोना काल में Jharkhand से हज पर जाने वालों की संख्या भी एक तिहाई रह गई है।
अपने राजनीतिक बयानों को लेकर अक्सर सुर्खियों में रहने वाले जामताड़ा विधायक और कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष डॉक्टर इरफान अंसारी हज कमेटी के नए चेयरमैन चुन लिए गए हैं। डॉक्टर इरफान अंसारी को हज कमेटी के चेयरमैन चुने जाने को लेकर कोई अपेक्षा नहीं थी। अचानक हालात ऐसे बने कि उन्हें हज कमेटी का चेयरमैन चुन लिया गया। डॉक्टर इरफान अंसारी इसे एक बड़ी चुनौती मानते हैं।
मैं केंद्र के जो मंत्री हैं, अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री जो हैं मुख्तार अब्बी मुख्तार अब्बास नकवी साहब से मिलने जा रहा हूं और उनसे भी मैं कहूँगा कि कम से कम Jharkhand में जो हज पर जो आपने जो संशोधन कर दिया है उसको ठीक ठाक करने की आवश्यकता है। अभी आप बताइए, चार लाख रुपया में आना जाना कौन करेगा हज बताइए? एक आम जनता, एक गरीब मध्यम वर्ग का वो हज तो कभी नहीं कर पाएगा।
पिछले साल हज पर गए झारखंडी मुसलमानों की संख्या लगभग तीन हजार थी, जो इस बार घटकर सिर्फ नौ सौ रह गई है। एक तो कोविड का जमाना है और वैसे ही लोग अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों से डरे हुए हैं। दूसरी तरफ प्रति व्यक्ति फीस पौने चार लाख रुपए हो चुकी है और तीसरी बात ये कि हज इंटीग्रेशन पॉइंट रांची से हटाकर कोलकाता कर दिया गया है। अब सब कुछ ठीक करने की जिम्मेदारी नए चेयरमैन पर होगी।
अभी मात्र 900 हमारे Jharkhand से जा रहे हैं, तो जो, हाँ, इतना तादाद में लोग जाते थे जी बिल्कुल, ये तो एकदम टोटली कम हो गया है। तो हो सकता है कि कोविड के कारण कुछ कम हुआ हो, लेकिन मैं आया हूँ इस क्षेत्र में, हमें लगता है हम ठीक करेंगे। दूसरी बात ये भी है, एक मुद्दा है कि पहले हज यात्री की फ्लाइट रांची से ही था, अब जाना होगा आपको कलकत्ता, तो ये तो हरासमेंट हुआ है, इसको भी ठीक करने की आवश्यकता।
Jharkhand राज्य का हज हाउस रघुवर सरकार में बना था और अब इस बेहतरीन इमारत के रखरखाव और इस्तेमाल सही तरीके से हो, इसको लेकर अब कमेटी को फैसला लेना पड़ेगा। News11 Bharat के लिए रांची से कैमरा पर्सन देवाशीष के साथ शहनवाज अख्तर की रिपोर्ट।